हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी Amazon पर शॉपिंग वगैरह करते हो और शॉपिंग करने के बाद अगर आप ऑर्डर को कैसे कैंसिल करते हो ये सीखना चाहते हो, ठीक है, तो इस वीडियो पे मैं आपको नवंबर 2024 का लेटेस्ट प्रोसेस बताऊंगा, जिससे आपको सीखने को मिलेगा कि Amazon का ऑर्डर कैसे कैंसिल करते हैं, ठीक है, और, और Amazon का ऑर्डर कब कब कैंसिल कर सकते हैं और कब कब कैंसिल नहीं कर सकते, ये सब बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के।
फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं, अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपके पास ना कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती है, क्योंकि मैं बीच-बीच में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताते रहता हूं। अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपसे वो पॉइंट मिस हो जाते हैं, ठीक है।
फ्रेंड्स सबसे पहले आपको ना Amazon ऐप ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मैं एक ऑर्डर आपको प्लेस करके दिखाता हूँ जल्दी से, ठीक है। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल ये ऑर्डर मैंने मंगाया, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये ऑर्डर मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है, और इसको मैं ऑर्डर करता हूँ, बाय नाउ करता हूँ, ठीक है। बाय नाउ पर मैंने क्लिक कर दिया, कैश ऑन डिलीवरी मैंने सेलेक्ट कर दिया, ठीक है, और कंटिन्यू कर दिया। मैं आपको यहाँ पर प्ले, ऑर्डर प्लेस करके दिखा रहा हूँ कि ऑर्डर कैसे प्लेस करते हैं और उसके बाद बताऊंगा कि ऑर्डर को कैसे कैंसिल करते हैं। और ये ऑर्डर नाउ समरी वाला पेज ओपन हो जाए हो चुका है और प्लेस योर ऑर्डर पे क्लिक करके ये मेरा ऑर्डर प्लेस हो चुका है। यहाँ पर एक पेज लिखा हुआ आ चुका है, यहाँ पर एक स्टेटस लिखा हुआ आ चुका है, message order place thank you, ठीक है। अभी इस ऑर्डर की डिटेल देखने के लिए ना आपको एक यू वाला बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है, और योर ऑर्डर्स इस पर आपको क्लिक कर देना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, जो भी जितने भी आपके ऑर्डर्स वगैरह होंगे ना, जो आपने प्लेस कर रखे हैं या जो डिलीवर हो चुके हैं, इन सबकी यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। और एक ऑर्डर मैंने अभी प्लेस किया है किया है अराइविंग सैटरडे, मतलब आज है वेडनेसडे और ये सैटरडे को आ रहा है, इस पर मैंने क्लिक कर दिया। अब मैं बताता हूँ आपको कि ऑर्डर प्लेस करने के बाद आप उसको कैंसिल कब कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऑर्डर कैंसिल करने के ना दो तरीके होते हैं कि पहला तरीका ये है कि अगर आपने ऑर्डर प्लेस कर दिया, ऑर्डर बुक कर दिया आपने, ठीक है, इसको आप हाथों हाथ अभी कैंसिल कर सकते हो, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ही आप उस प्रोडक्ट पे क्लिक करोगे ना, यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है, और एक ऑप्शन दिखेगा आपको कैंसिल ऑर्डर, ठीक है। चाहे आप थोड़ी देर में भी कर सकते हो, जैसे अगर आपने कभी कभार गलती से भी कोई ऑर्डर हो जाता है, आपने कर दिया, किसी और ने कर दिया, या आप ऑर्डर करने के बाद उसको कैंसिल करना चाहते हो, तो इस प्रोसेस से आप कर सकते हो, ठीक है। कुछ ही देर के बाद जैसे कैंसिल एक ऑर्डर दिख रहा है एक ऑप्शन, इस पर आपने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यह वाला पेज ओपन हो जाएगा और इस पर क्लिक करके आपको बताना होगा कि आप इस प्रोडक्ट को कैंसिल क्यों करना चाह रहे हो। आप कोई भी रीजन दे सकते हो, ठीक है। ये यहाँ पर लिस्ट दे रखी है उन्होंने, लिस्ट ऑफ रीजन की। ऑर्डर क्रिएटेड बाय मिस्टेक पहला एक ऑप्शन है, ऑर्डर क्रिएटेड बाय मिस्टेक, गलती से ऑर्डर प्लेस, प्लेस आपने ऑर्डर कर दिया, ठीक है। और दूसरा है item would not arrive on time, ये आप चूज कर सकते हो दूसरा ऑप्शन। तीसरा ऑप्शन है शिपिंग कॉस्ट टू हाई, मतलब आप इस, इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। और अगला ऑप्शन है आइटम प्राइस टू हाई और फाउंड चीपर समवेयर एल्स। आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो या आप अदर भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने ऑर्डर क्रिएटेड बाय मिस्टेक कर दिया और उसके बाद कैंसिल चेक्ड आइटम पे क्लिक कर दिया।
फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल app crafting hub को ये सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, यानी जब भी हम कोई नए वीडियोस यूट्यूब पर अपलोड करेंगे ना उस वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए ताकि आप वो मिस ना कर पाएँ। फ्रेंड्स, अगर आप हमारी वीडियोस पर कुछ सुझाव देना चाहते हैं या अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तब आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं, ठीक है। तो मैं हमेशा अपने यूज़र के साथ इंगेजमेंट बनाए रखता हूँ, उनकी कमेंट का हमेशा मैं रिप्लाई देता हूँ।
और ये देखिए फ्रेंड्स, वो प्रोडक्ट यहाँ से हट चुका है, मतलब वो कैंसिल हो चुका है। और जो भी आपका मेल आईडी होगी या मोबाइल नंबर होगा उस पर भी एक मैसेज आ चुका है कि आपका प्रोडक्ट कैंसिल हो चुका है, ठीक है। तो दोबारा से अगर आप यू वाले बटन पर क्लिक करोगे ना, यहाँ पर वो प्रोडक्ट नहीं दिखेगा क्योंकि वो कैंसिल हो चुका है, ठीक है। फ्रेंड्स, ये था पहला तरीका जिससे आप अपने ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हो, ठीक है। और दूसरा तरीका मैं बताता हूँ कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर करने के बाद अगर आप उसको काफ़ी देर के बाद, कुछ घंटों के बाद या अगले दिन उसको कैंसिल करोगे ना, तब वो कैंसिल ऑर्डर जो बटन दिख रहा था ना अभी, वो नहीं दिखेगा, क्योंकि ऑर्डर शिप होने के बाद वो कैंसिल का ऑप्शन नहीं आता वापस, ठीक है। तब कैसे कैंसिल किया जाता है मैं बता दूँ आपको। तब आपकी जब भी आपके पास डिलीवरी बॉय का कॉल वगैरह आएगा ना, तब आप उसको वहाँ से मना कर दो या रिटर्न करवा दो आप, ठीक है, कि मुझे ये ऑर्डर नहीं चाहिए, आप उसको बता सकते हो, ठीक। लेकिन ये तरीका आप कभी-कभी ये अपना सकते हो, ये नहीं कि आप बार-बार ये तरीका अपना रहे हो, ठीक है, कि आपने कोई भी ऑर्डर मंगवाया है कि आप बार-बार डिलीवरी बॉय को मना कर रहे हो कि मुझे ऑर्डर नहीं चाहिए, ठीक है। इससे आपके अकाउंट में फ़र्क पड़ेगा, आपका अमेज़न आपके अकाउंट को भी सस्पेंड कर सकता है, ब्लॉक कर सकता है, ठीक है। कभी-कभी चल सकता है कि आपने कोई भी ऑर्डर मंगवाया, ठीक है, और कुछ दिनों के बाद जब भी डिलीवरी बॉय वो प्रोडक्ट लेके आएगा उसको आप मना कर सकते हो, कभी-कभी चलता है ये, ठीक है। इन तरीकों से आप अपने ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पर शेयर करना ताकि उनको भी पता चल सके कि अमेज़न का ऑर्डर कैसे कैंसिल करते हैं दो तरीकों से। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.